दोस्तो आज मेरे साथ हो गया बहुत बड़ा कांड मेरी गाड़ी को एक बंदा शिफ्ट वाला थोक के चले गया मुझे तो चोटनी आई मैं गाड़ी की हालत देखो कैसी हो गई यह देखो गाड़ी का चेचस तोड़ दिया है भैंकर तरीके से लाइट चालू करना भाई जड़ा यह देखो गाड़ी का पूरा चेचस तोड़ दिया है जब उसमें एक ठोका ना तो ये उसकी गाड़ी का निकल गया मतलब सोचो किस स्पीड पर ठोका हुआ कम से कम सौ की स्पीड थी उसकी गाड़ी की पुरी हालत खराब कर दी और ये हुआ है शिवाजी चौराय के पास अगर आपको वह बंदा दिखता है अगर एसी कोई ये वर थाने में में कम्प्लेंट करके आ घया हूँ और अप दिखाता हूँ आपको गाड़ी के अच्छे से हालत क्योंकि हूहां पर थोड़ी से लाइट नहीं थी ना यहां से कितनी खतरना गाड़ी बैंड होई यह भैंकर तरीके से देखो पूरा बैंड हो गया है और य यहां पर इसका चेचेस भी तूड़िया है पूरा और यह चेचेस जाके टायर में देखे साइलेंसर इस तरीके से टकरा रहा है मतलब गाड़ी की पूरी अम्मा कर दी उसने यह पूरा मेरे गाड़ी का एक एक पार टोड़ डाला मतलब सोचो कितनी स्पीड से था यार वो ब बस यहांपर हलका सा मुका मार लगा और यहांपर हलका सा लगाए और घुटने पर थोड़ी सी मतलब चोट लगी है बाकी तो पूरी गारी की काम लग चुके बिदक कल थाने में प्रॉपर तर्फिके से चेकिंग क्योंकि पूरे नगर के कैम सा बंदा था उसने बुद्व वहां से उसने लिया राइट टर्न साही बाबा मंदिर के पास से उसके आगे कल की अब उसके आगे का वो कहा गया है उसके घर तक है तो हम जाएंगे जरूर क्योंकि उसने ठोका और वो चले गया तो सबसे बड़ी गलती यह करी कि उस ठोक के अगर मुझे उठाता तो मैं उस और पूलिस में पूरी पूलिस वालों ने भी देखा कि उसने इतनी स्पीड गाड़ी चला के गया ना भाई अगर सोचो मेरे बदले कोई छोटी गाड़ी वाला बंदा रहता ना जिसकी गाड़ी कमजोर होती तो वो मर जाता यार क्योंकि जिस तरीके से लेक गार्ड बैं आप सर्च करिए और उस पर मुझे डाइरेक्ट डीमेम कर दीजिए